नमस्कार किसान मित्रो, स्वागत आपका किसान एलपलाइन के मंडी बाव वीडियो में आज दिना 11 मार्च 2014 दिन है सुमबार का किसान मित्रो यह लसुन भाव का वीडियो जिसमें हम आपको समय है पांच बज़े का और पांच बज़े तक किस्तिती में बता रहे हैं लास्ट निलाम में केसी लेवाली देखने को मिली है और किता माल विका है दलोदा मंडी में तो किसान मित्रो अभी जो पांच बज़े का समय है वो तेजी मंदी की बात करें तो सुबह से बाजार बढ़ा देखने को मिला है और फिर से बाजार तेजी सा देखने को मिला है जो सबी माल लगबग लगबग बिग चुका हैं आज की ये इस्तिती इस प्रकार की देखने को मिली है तो भिसार मित्रों देख सकते हैं पांच बज़े का समय है और ये शपरे के साइट में आसपास कही माल बचा हैं बिगने को बाकी सारा माल मंडी के अंदर बिग चुका हैं त तो अपमें quality अनुसार लास्ट निल्लाम के भाव भी आपको देखने को मिल जाएंगे तो बने रहे किसान एल्पलाइन के साथ पर लिए बार किसान एल्पलाइन चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब करकर all notification को सिलेक्ट अवश्य कर ले हैं ज़े ज़वाण ज़े किसान देखिया किसान मित्रों देशी लस्टिन का क्वालिटी देखने को मिला है 9211 रुपे प्रतिकुंटल के बाव से विखा है यह लास्ट निलाम में साइज बगेर आप देख सकते इस प्रकर का बड़ा माल देखने को मिलागा इसमें बाकि मीडियम लट्टू भी मिक्स ह बड़ा थुका है जैसा कि आप देख सकते हैं लोड भी अच्छा देखने को मिला है 9211 रुपे प्रतिकुंटल भीकने वाला क्वालिटी जैसा कि आप देख सकते हैं खोजे किसान बढ़िया है क्या नाम बढ़िया क्या बढ़ विखा है अपको के नाम बढ़ जी कुन से कि अच्छा तो किसा लगा आज का बाउग यह 9200 में नी ताज बाजार कंसल आपने के मंदी कई लगी आप बढ़ बढ़ है यह अप पहली बार आया पहली बार लाए अच्छा पहली बार लाए यह पर बढ़िया उटी लसं का क्वालिटि लोड देखने को मिला है साइज व त्याब माल को 10,781 रूपए प्रतिकुंटल के बाव से भिकाएं एक और उठील असन का कॉलिटी लोड देख सकते आप इस परगार का साइज परटी जैसे कि आप हाथ में देख रहे हैं देमाल में देखने को मिलेगा 10,701 रूपए प्रतिकुंटल भिकाएं यह माल यह आप जिसे कि देखे का किसान मित्रो लाष्ट निलाम साड़े-चार बज़र वाले के स्थिती में दलोदामंडी सा क sparkling का क्वालीटी लोड देखने को मिलेगा ये देखेगा नया देशी लसुन का quality है 6300 रुपर प्रतिकुंटल के बाव से गया है 6300 रुपर प्रतिकुंटल चर्री लड़ू मीडियम तीनों साइजेस मिक्स हैं इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं इस परकार का quality 6300 रुपर प्रतिकुंटल बिखने वाला क्वालिटी माल आप देख सकते हैं इस परकार का बड़ा माल जो साइजेस में देखने को मिला है ये आप देख सकते हैं इस परकार की quality बड़ी साइजेस में आकि मीडियम लड़ू भी मिक्स हैं कुछ-कुछ 10602 रुपर प्रतिकुंटल बिखने वाला क्वालिटी देखेगा देखने को मिला है 8601 रुपर प्रतिकुंटल के बाव से बिखा हैं ये आप देख सकते हैं इस परकार का बड़ा माल है इसमें जैसा कि आप देखेंगे देखेंगे माल है ताकि मिडियम लड़ू मिक्स है देखने को मिलेगा इसमें अच्पणी बिखने को मिलेगा 8601 रुपर प्रतिकुंटल बिखने वाला नया देखी लशंगा क्वालिटी ये देखेगा 1202 रुपर प्रतिकुंटल बिखा है एक 16 मीडियम माल का देशी लसुन का कॉलिटी देख सकते हैं इस पकार का साइट 202 रूपे प्रतिकुंटल बिखने वाला क्वालिटी छर्थी मिक्स हैं मीडियम लड्डू कुछ देखने को मिलेगा ताकि आप कॉलिटी आप देख सकते हैं इस पकार का माल 202 रूपे प्रतिकुंटल बिखने वाला क्वालिटी यह वह एक ला एक त्र परिकुंटल बिका हैं बारिक माल है इस पकार काकश छी मीडियम लड्डू है बाकर कुछ है वाकि क्वालिटी में इस पकार का माल 5,800 रुपर प्रतिकुंटल भीका है यह देखेगा 7,300 रुपर प्रतिकुंटल भीकने वाला देशी लशन का एक और क्वालिटी मीडियम माल देखने को मिलेगा ज्यादा इसमें जैसा कि आप देखेंगे इस पकार का क्वालिटी वाइट टेंस वागेरा ठीक है आपकी क्वालिटी आप देख सकते इस पकार का बड़ा माल है कुछ बाकी मीडियम माल ज्यादा है 7,300 रुपर प्रतिकुंटल भीकने वाला देशी लशन का माल लास्ट निलामयाद दलोजा मंडी का और ये बहिया क्या भीका भीया 7,300 नमस्कार किसान भाईयों क्या इस बार आपकी फसल की पैदावार कम हुई है क्या आपके खेत की मिट्टी धीरे-धीरे बंजर होती जा रही है क्या लगता है आपको इतनी मेहनत के बावजूद भी आपकी फसल का उत्पादन कम क्यू हो रहा ऐसे ही बहुत सारे प्रश्ण आपके मन में चल रहे होंगे इन सभी प्रश्ण का जवाब एक ही है कि आप एक बार अपने खेत की मिट्टी की जाँच जरूर करवा ले जैसा कि आप सभी जानते हैं रभी फसलों की कटाई का काम लगभग पूरा होने को है या कई जगहों पर किसान भाईयों के खेत खाली हो चुके है और गर्मी का मौसम भी आगया है तो किसान भाईयों अपने खेत की मिट्टी की जाँच करवाना है तो किसान हल्प लाइन से संपर करें दिये गए नंबर पर अपना नाम और अपना पता लिखकर व्याट सब करें। धन्यवाद।